एक स्कूल जहां दिन में तो बच्चे पढ़ने के लिए जाते थे लेकिन रात को वही स्कूल भोतों का अड़ा बन जाता था सुबा जब स्कूल के गेट खोल कर बच्चे और टीचर अंदर आते तो सबी कमरों में रखे कुरसी और टेबल तितर बितर पढ़े हुए मिलते यह सब देखकर स्कूल के बच्चे तो डर के साहें में रेते साथ ही उस स्कूल में पढ़ाने वाले सिक्सकों को अजीब सी आवाजे सुनाई देती और हर सुबा स्कूल के ब्लेक बोड पर लिखा रहता था हम सब यहीं है तो मैं डरने की जरूरत नहीं है आपको यह कहानी केसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और इस यूर भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे